नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, raj comics में bankelal के इस हास्य और मज़ेदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Kukduku. तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं। संजय गुप्ता पेश करते हैं। bankelal ने राजा विक्रम सिंह को मारने की चाल चली और उसे सरोवर में डुबो दिया। अब विक्रम सिंह के जीवित बाहर आने की केवल एक ही सूरत थी कि bankelal सरोवर में रहने वाले जल यक्ष के प्रश्नों के सही उत्तर दे। पहला प्रश्न था, घोड़ा घास से मित्रता करेगा तो क्या खाएगा? bankelal ने छैला की मदद से उत्तर का पता लगाया, किंतु प्रश्न तो अभी और भी कई थे। दूसरा प्रश्न था कि पहले मुर्गी हुई या अंडा? तो आइए देखते हैं bankelal को इस प्रश्न का उत्तर खोजने के लिए क्या-क्या पापड़ बेलने पड़े। <laughs> bankelal अपने पुत्र छैला के साथ निकल पड़ा था जल यक्ष के दूसरे प्रश्न का उत्तर देने। छैला, हम Kukduku घाटी कब पहुंचेंगे? बस कुछ ही देर में पिताश्री। उफ, यहाँ तो गर्मी भी बहुत है, तो फिर जरा रुककर स्नान करने पिताश्री। किंतु नदी में घड़ियाल थे, हम नदी में स्नान नहीं कर सकते। घड़ियाल है तो घड़ा भी है। छैला घड़े में जल भर लाया। पिताश्री कृपया घड़े के जल से स्नान करें। वाह, ये हुई ना कोई बात। अरे कोई मुझे भी नहला दो। हिन, कृपया आप स्नान करें, तब तक मैं चेतक को भी नहला देता हूँ। वाह, ये हुई ना कोई बात। bankelal ने जल का भरा घड़ा अपने ऊपर पलट लिया। ओम सूर्याय नमः। स्नान से तृप्त होकर bankelal ने घड़ा एक तरफ फेंक दिया। कड़ाक। तभी हम प्रसन्न हुए। कौन है? हम सूर्य भगवान। <laughs> सूर्य भगवान? हाँ वत्स, तुमने मुझे घड़ा भर जल से अर्घ देते हुए मेरे नाम का जाप किया है और फिर उसी जल से स्नान किया है। दस क्षण अर्घ दर्शन योग्य के थे। अर्घ दर्शन योग में यदि कोई व्यक्ति मुझे अर्घ देकर मेरे नाम का जाप करे तो मुझे उसे दर्शन देने आना ही पड़ता है। और तुम वो भाग्यशाली इंसान हो। प्रभु केवल दर्शन देने ही आए हो? नहीं वत्स, वर भी देंगे। इच्छित वर मांगो पुत्र। यदि आप मुझसे प्रसन्न ही हैं तो। bankelal को लगा छैला सुन लेगा। सूर्य भगवान bankelal की मनसा समझ गए। घबराओ नहीं, हमें तुम्हारे अलावा ना तो कोई देख सकता है ना ही सुन सकता है। अपना इच्छित वर मांगो वत्स। मैं यक्ष सरोवर को सुखाना चाहता हूँ, क्योंकि उसमें कैद है राजा विक्रम सिंह। सरोवर के सूखते ही वो मुझे मिल जाएंगे। गले में पड़े इस फंदे से मेरे प्राण भी बच जाएंगे। यदि तुम्हारी यही इच्छा है वत्स, तो मैं तुम्हें अपने तेज एवं तापयुक्त सूर्यमणि देता हूँ।
जैसे ही तुम इस मणि को सरोवर में डालोगे, सरोवर इसके ताप के कारण तुरंत सूख जाएगा। किंतु ध्यान रहे, जब तक मैं आकाश में हूँ, मेरा तेज और ताप तभी इस मणि को मिलता रहेगा। सूर्यास्त से पूर्व यदि तुम मणि से सरोवर को नहीं सुखा पाए तो फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। हुन अप्पा चल दे पे हैंगे आ, हुन अप्पा भी चल दे पे हैंगे आ। वो मारा पापड़ वाले को। अब मुझे जल यक्ष के प्रश्नों के उत्तर देने के चक्कर में नहीं पड़ना होगा। <laughs> bankelal चेतक पर सवार होकर वापस सरोवर की ओर लौट पड़ा। अरे पिताश्री, वापस क्यों जा रहे हैं? और मुझे तो साथ ले लो। अब मुझे Kukduku घाटी जाने की आवश्यकता नहीं है छैला बेटे, मैं जा रहा हूँ वापस सरोवर पर। तभी वहाँ आ गया पापड़ वाला भी। तुम्हारे पिता को सूर्य भगवान से एक मणि प्राप्त हुई है, जिससे वो यक्ष सरोवर को सुखाने जा रहा है। यदि ऐसा हुआ तो सरोवर में रहने वाले ना जाने कितने जलीय प्राणी तड़प तड़प कर मर जाएंगे और bankelal जैसा सोच रहा है वैसा भी नहीं होगा। मैं उसे सरोवर तक पहुंचने नहीं दूंगा। घुर्र, पिताश्री को रोकना होगा। उधर सहसा चेतक रुक गया। चेतक, तो रुक क्यों गया? रुकना तेरा काम नहीं, चलना तेरी शान है। आज रुकने का समय नहीं है मेरे पास। हिंद, मैं स्वयं नहीं रुका स्वामी, बल्कि एक भयंकर अजगर दैत्य मेरी टांगों से लिपट गया है। मैं हूं जकड़ासुर। जकड़ कर मारता हूं, अभी आएगी कड़कड़ की आवाज, जो होगी हड्डियां टूटने की आवाज। ओह, ये अजगर दैत्य कहाँ से आया है शुभ कार्य में बाधा बनकर। अभी करता हूँ इसका काम तमाम। खचाक। आ। <laughs> अरे तलवार लगते ही तो चीख पड़ा था, फिर हंसने क्यों लगा? पहले मैं डर गया था कि तलवार लग गई तो मैं मरा, मगर फिर मुझे याद आ गया कि मैं एक बार से नहीं मर सकता। अब तो मरने के लिए तैयार हो जा। एक बार में नहीं मर सकता तो फिर दूसरे बार में ज़रूर मरेगा। खचाक। आ। <laughs> अरे तो फिर हंस रहा है। हाँ, मैं फिर से डर गया था कि तलवार लग गई तो मैं मर जाऊंगा, मगर मुझे फिर से याद आ गया कि मैं दो बार में भी नहीं मर सकता। अब तो मरने के लिए तैयार हो जा। तो पहले बार में नहीं, दूसरे में नहीं मरा, अब तो मरेगा। खचाक। आ। अजगर दैत्य धम से भूमि पर जा गिरा। मेरी मृत्यु तीसरे बार से ही होनी थी। आ।
चल चेतक, दौड़ लगा। इस कमबख्त अजगर दैत्य ने मेरा बहुत समय व्यर्थ कर दिया है। बाप रे, जान बची, भाग चेतक। अब क्यों रुक गया? सामने तो देखो। ओह, रास्ते में पेड़ गिरा पड़ा है। अब इस वृक्ष को यहाँ से कौन हटाएगा? सूर्य भगवान तीव्र गति से पश्चिम की ओर बढ़ रहे हैं। यदि अस्त हो गए तो नहीं नहीं, मैं इस वृक्ष को हटाकर रहूंगा। स्वामी, ये टहनी नहीं, पूरा वृक्ष है। <laughs> तभी वृक्ष सरकने लगा। अरे, मैं इसको खिसका पा रहा हूँ। सरक। ये लीजिए पिताश्री, वृक्ष मैंने खिसका दिया, किंतु ओह, तो ये छैला की करामात है। अरे पिताश्री, रुक जाइए, आप जो करने जा रहे हैं वो ठीक नहीं है। किंतु थोड़ी दूर पहुंचते ही आ, हिन चेतक संभल। <laughs> मैं हूँ टकरालू पत्थर, मेरे ऊपर से गुजरने वाला मुझसे टकराए बिना नहीं जा सकता। क्षमा करना स्वामी, पता नहीं कैसे खुर पत्थर से टकरा गए, मगर सूर्यमणि मेरे वस्त्रों में से निकलकर उस बॉम्बे में चली गई है। अब क्या करूं? मणि को सांप की बॉम्बे से बाहर कैसे निकालूं, जबकि बॉम्बे में सांप भी है। सूर्यदेव तो पश्चिम में अत्यंत नीचे उतर चुके हैं। समय बहुत कम है और अभी मुझे सरोवर तक भी पहुंचना है। हे सूर्य भगवान, थोड़ी अपनी रफ्तार के घोड़ों को लगाम दो ताकि मैं सरोवर तक पहुंच सकूं। अरे, ये बीन कौन बजा रहा है? पी, मैं तेरी दुश्मन, दुश्मन तू मेरा, मैं बीन तू सांप। बीन तो छैला बजा रहा है। अरे सांप सूर्य सूर्यमणि को मुंह में दबाए बॉम्बे से बाहर निकल रहा है। मणि के कारण बॉम्बे में कितनी गर्मी हो गई है। हिस, सांप मणि को छोड़कर वापस बॉम्बे में समा गया। आहा, मणि मुझे मिल गई। आपकी मदद करना मेरा कर्तव्य था पिताश्री, किंतु आप अपना इरादा स्थगित कर दें, क्योंकि छैला बेटा, इरादा स्थगित नहीं हो सकता। bankelal शीघ्र ही यक्ष सरोवर पर आ पहुंचा। अब मणि को सरोवर में डालते ही सरोवर का सारा जल सूख जाएगा और सरोवर में कैदी बना मुच्छड़ मुझे मिल जाएगा। लेकिन ये क्या, जैसे ही bankelal सरोवर के निकट पहुंचा, अरे मणि के तेज एवं ताप को एकाएक क्या हुआ? ओह नहीं, सूर्यास्त हो चुका है। सूर्य भगवान को इतनी जल्दी क्या पड़ी थी अस्त होने की? घुर्र, कुछ समय और नहीं रुक सकते थे क्या? <laughs> पापड़ वाले से पंगा लेगा तो ऐसे ही संकटों का सामना करता रहेगा। तभी अरे ये फंदा तो फिर से कसने लगा।
bankelal, मैं हूँ फंदा, यदि तो ऐसे समय व्यर्थ करता रहा तो मैं तेरी गर्दन में कसने में जरा भी विलंब नहीं करूँगा। पिताश्री, आपने कितना समय व्यर्थ कर दिया, अब तक हम Kukduku घाटी पहुंच चुके होते। भय का मारा bankelal पुनः चेतक पर सवार हुआ और चल चेतक दौड़ लगा और शीघ्र अतिशीघ्र पहुंच कुकड़ू Kukduku घाटी। बुरा हो सूर्यमणि का। फिर शीघ्र ही पिताश्री, हम Kukduku घाटी में आ पहुंचे हैं, किंतु यहाँ हमें हमारे प्रश्न का उत्तर कौन देगा? यह है मुर्गा पर्वत। अब मैं बोलता हूँ मुर्गा मंत्र, जिसके बाद ये मुर्गा पर्वत हमें ऐसे स्थान पर ले जाएगा जहाँ आपको आपके इस प्रश्न का उत्तर मिलेगा कि पहले मुर्गी हुई या पहले हुआ अंडा। जल्दी कर छैला, जल्दी से बोल डाल मुर्गा मंत्र। मगर अरे ये क्या पिताश्री, आप तो यहाँ मेरे पास खड़े हैं, किंतु सामने से भी चले आ रहे हैं। अरे हाँ, मैं तो यहाँ खड़ा हूँ और सामने से भी आ रहा हूँ। पिताश्री, आपने तो दौड़ना भी शुरू कर दिया है। मगर मैं तो खड़ा हूँ। पिताश्री, आपके हाथ में खड़ग आ गई है। मूर्ख, खड़ग मेरे हाथ में नहीं, उसके हाथ में आई है। आप तो हमारी ओर ही आ रहे हैं। मैंने कमबख्त, मेरा हमशक्ल हमारी ओर आ रहा है। आपने तो खड़ग उठा लिया, आप हमें मारने आ रहे हैं पिताश्री। अरे कमबख्त, मैं नहीं, वो वो मायावी हमें खड़ग मारने आ रहा है जो बिल्कुल मेरे जैसा है। कमाल है, मैं मुझे खड़ग मारने आ रहा हूँ, भागो। आ पिताश्री रुकिए। आए, छैला तो मेरे साथ भाग रहा है, फिर उसका स्वर दूर से क्यों आ रहा है? bankelal ने पलट कर देखा, अरे छैला तो वहां गिरा पड़ा है, तो फिर मेरे साथ जो भाग रहा है वो कौन है और वो दूसरा bankelal कहाँ गया? पिताश्री, जो आपके साथ है वो मायावी है, अब उसने मेरा रूप धर दिया है, असली छैला मैं हूँ। मायावी दैत्य अपने असली रूप में परिवर्तित हो गया। <laughs> मैं हूँ दैत्य छलिया, वेश बदलने में हूँ माहिर, छलिया छलिया, रूप चुराने में हूँ छलिया, छलिया छलिया ओ छलिया, अब नहीं बचेगा तू बाके लालिया। <laughs> साए खनाक। bankelal मायावी छलिया का सामना तलवार से कर रहा था। <laughs> मैं तुझे सावधान कर दूं bankelal कि मुझ पर तलवार के तीसरे प्रहार के साथ ही तेरी मृत्यु हो जाएगी। तब तक छैला बोल चुका था मुर्गा मंत्र और तभी कुकड़ू कू, अब ये हमें पहुंचा देगा Kukduku घाटी।
किंतु इससे पूर्व की छलिया या bankelal एक दूसरे पर कोई अन्य प्रहार करते, मुर्गा पर्वत की चोंच ने bankelal को भी दबोच लिया। कुकड़ू कू, आ, नहीं, उसे छोड़ दो, वो मेरा शिकार है। ओह, लगता है छैला ने मुर्गा मंत्र बोल दिया है। चलो, कमबख्त छलिया से छुटकारा मिला, किंतु इस कमबख्त छलिया की मुझसे शत्रुता क्या थी। मुर्गा पर्वत उन्हें उधर अस्त कर गया। छैला, यहाँ तो कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा। ये मुर्गा निकलने के बाद कहीं हमें पचा तो नहीं जाएगा। पिताश्री, यहाँ बेहद अंधकार है, किंतु आप घबराए नहीं, सब कुछ कुछ ही देर में ठीक हो जाएगा। फिर जब bankelal और छैला की आंखें अंधेरे से उजाले में आई, हम किसी अनजान स्थान पर हैं, ना जाने ये कौन सा स्थान है। तभी चारों ओर से कई दैत्य सैनिक उन्हें घेर लिया। ये राहु ग्रह है और तुम हमारी कैद में हो, हम महान राहु के सैनिक हैं। क-, क-, कौन राहु? पिताश्री, राहु केतु का नाम नहीं सुना क्या? अच्छा, वो कुंडली वाले राहु। मगर ये हमें पकड़ क्यों रहे हैं? फिलहाल मैं होता हूँ गायब, ताकि इनकी कैद से बचा रहूं और मैं राहु से ग्रस्त ना हो जाऊं। अरे, एक गायब हो गया, परंतु एक तो हमारे हाथ लग ही गया है। इसे महान राहु के दरबार में पेश करो। राहु सेना इस मानव के पीछे आ जाएं। जो आज्ञा सेनापति मक्कारो, मेरे पीछे क्यों आ रहे हो? बिना आज्ञा राहु ग्रह पर आने वाले को महान राहु के दरबार में पेश करने के लिए उसे ठुड्डम ठुड्डा करते हुए लेकर जाने का नियम है। जोरदार ठुड। आह! bankelal को ठुड्डम ठुड्डा करते हुए महान राहु के दरबार में पेश किया गया। महान राहु की जय हो। हम अजनबी को ले आए महान राहु, अब इसका क्या करें? इसकी फाड़िया करके अचार डालो। किंतु महान राहु, अचार डालने के लिए सरसों के तेल और मसाले की आवश्यकता होगी, जो पृथ्वी में जो पृथ्वी से लाने में समय लगेगा। तो, तो तब तक इसका नाम और यहाँ आने का उद्देश्य पता लगाओ। मेरा नाम bankelal है। क्या तुम्हारा नाम bankelal है? हाँ। क्या आप मुझे जानते हैं राहु महाराज? और bankelal का नाम सुनते ही राहु प्रसन्नता के आवेग में अपने वस्त्र फाड़ने लगा। <laughs> इतनी प्रसन्नता मुझे जीवन में इससे पहले कभी नहीं हुई। अरे, ये तो मुझ पर प्रसन्न हो रहा है और मैं व्यर्थ ही भयभीत हो रहा था। महान राहु, इससे पहले तो आप कभी इतने प्रसन्न नहीं हुए, हम हमसे भी नहीं। क्या हम इतने बुरे हैं? नहीं मक्कारो, तुम मेरी प्रसन्नता का रहस्य नहीं समझे। राहु bankelal के निकट पहुंचा। कुछ देर पूर्व तुमने ही सूर्य को घड़ा भर जल से अर्घ्य दिया था। हाँ हाँ हाँ।
उन दस क्षणों में कालिक योग चल रहा था। उस समय मैं सूर्य को डसने वाला था, अर्थात उस पर ऐसा ग्रहण लगाने वाला था जो उस पर से कभी ना हटता। सूर्य को उसके भक्तों द्वारा दिए दिए जाने वाले अर्घ से रक्षात्मक कवच की प्राप्ति होती है। इसी कारण मैं कभी भी सूर्य पर अपना नियंत्रण नहीं कर सका। इसलिए इस बार मैंने उन पर ग्रहण लगाने के लिए संध्या का समय चुना था, किंतु दुष्टनाथ तूने संध्या को ही अर्घ दे दिया, जबकि सूर्य के सभी भक्त प्रातःकाल में ही सूर्य को अर्घ देते हैं। धाड़ तेरे कारण कालिक युग पर ग्रहण लगाने के मेरे मंसूबे पर पानी फिर गया और सूर्य बच गया। धाड़ क्रोध में भरकर मैंने तुझे मारने के लिए मायावी दैत्य छलिया को भेजा, पर तुझे मुर्गा पर्वत निकल गया। वहां तो तू उसके हाथों बच गया, किंतु यहाँ तू मेरे हाथों नहीं बच पाएगा। वो देख, चट्टान कांटा के रूप में तेरी मृत्यु आई है। गुर्र। मैं चलना आरंभ करती हूँ तो फिर प्राण लेकर ही रुकती हूँ। अरे बाप रे, भाग bankelal. कहाँ भागेगा, कुचल कर रहूंगी। तभी पिताश्री इधर आ जाएं, मैं बचा लूंगा आपको चट्टान कांटा से। मगर bankelal को अब काटो तो खून नहीं। अरे बाप रे, ये छैला नहीं मायावी छलिया है। <laughs> छलिया मेरा नाम, छलना मेरा काम। bankelal के आगे खाई थी और पीछे कुआं। bankelal हुन तेरा की होऊंगा। bankelal ने फुर्ती से काम लिया। चल बेटा बाके, लगा कुद्दी। bankelal के राह से हटते ही चट्टान कांटा आ गई। bankelal के राह से हटते ही चट्टान कांटा आ टकराई सीधे मायावी छलिया से। मरी कमबख्त देख तो लेती कि सामने कौन है। धाड़। ये देखकर राहु क्रोध से चीख उठा। सेनापति मक्कारो, अतिशीघ्र bankelal के शरीर की फाड़ियां करके उसका अचार डाल दो, मसाला एवं तेल बाद में डाल देंगे। जो आज्ञा महान राहु। बेटा bankelal, तो कितने भी भाग दौड़ कर ले तो राहु ग्रह पर है। यहाँ से निकलना तेरे अकेले के वश का रोग नहीं है। सोच इस संकट से निकलने का कोई उपाय। और फिर ठहरो। महान राहु, ठहरो क्या? इसकी बात पूरी होने तक ठहरो। महान राहु, तुम मेरे प्राणों के पीछे क्यों पड़े हो? तुम्हारा शत्रु मैं नहीं सूर्य है, और सूर्य से तो मुझे भी प्रतिशोध लेना है। सूर्य के कारण मेरा कार्य भी बिगड़ा है। तब bankelal सारी बातें बताता चला गया। महान राहु, हम दोनों मिलकर सूर्य को छट्टी का दूध याद करा सकते हैं, मगर कैसे?
तुम सूर्य पर ग्रहण लगाना चाहते हो, अवश्य लगाओ। क्या मतलब? किंतु यदि इसके साथ ही सूर्य की गति भी तुम्हें प्राप्त हो जाए तो संपूर्ण ब्रह्मांड पर तुम्हारा एक छत्र राज हो जाएगा। क्या मतलब? सूर्यदेव की प्रतिष्ठा केवल प्रकाश के कारण है, जिसे तुम ग्रहण लगाकर समाप्त कर दोगे। फिर यदि सूर्य के रथ पर तुम्हारा अधिकार हो जाए तो सूर्य की गति रुक जाएगी और तुम्हारी बढ़ जाएगी। सूर्य ब्रह्मांड में कहीं एक कोने में पड़ा रहेगा और तुम संपूर्ण ब्रह्मांड पर राज करोगे। क्या मतलब? संसार में सभी तुमसे भयभीत रहते हैं, यहाँ तक कि देवता भी तुम्हारी छाया तक से भय खाते हैं। हाँ, खाते तो हैं। अब सोचो, यदि सूर्य का रथ तुम्हें प्राप्त हो जाएगा तो तुम पूरे ब्रह्मांड में कहीं भी पहुंचकर उस स्थान एवं प्राणियों को अपने प्रभाव में ले सकते हो। बात तो सही है, किंतु ये सब होगा कैसे? वो मैं बता दूंगा। पहले तुम सेनापति मक्कारों को मेरे वध के लिए दिया गया अपना आदेश तो वापस लो। खड़ग हटा मूर्ख और छतरी तान श्री bankelal पर। जो आज्ञा महान राहु। bankelal को पकवान परोसे गए। खूब जी भरकर खाओ bankelal. हर कोई राहु के कष्टों से भय खाकर उसके निवारण का कर्म करता है, किंतु तुम पहले मानव हो जिसकी सेवा में स्वयं राहु खड़ा है। भोजन के भोजन के उपरांत अब बताओ, हम सूर्य के रथ पर अपना अधिकार किस प्रकार से कर सकते हैं? मैंने पौराणिक ग्रंथों में पढ़ा है कि सूर्य रथ के आगे साठ हजार अग्नितप सैनिक ताप रथ की सुरक्षा में चलते हैं। अब ध्यान से सुनो राहु, उन्हें मारे बिना तुम रथ तो दूर उसकी परछाई भी नहीं पा सकते। क्या मतलब? मतलब बाद में बताऊंगा, पहले मैं कुछ देर विश्राम करूंगा। ओह सेनापति मक्कारो, श्री bankelal जी को गर्दन उतार के पास ले जाओ। वो वो जिसकी गर्दन उतार देता है वो आराम से निर्विघ्न आराम करता है। म, म, मेरे विचार में मैं सोच रहा हूँ कि आराम हराम है। हाँ, तो मैं कह रहा था कि अग्नितप सेना का वध करना आवश्यक है। तो फिर शीघ्रता से बताओ कि साठ हजार अग्नितप सैनिकों का अंत किस प्रकार से होगा? उसके लिए ऋषि उदर की शरण में जाना होगा। क्या मतलब? ऋषि उदर के पास ऐसी अमरवाणी है जो किसी भी वस्तु की इच्छा करते ही उसे उनके उदर से बाहर उगल सकती है। यदि कहीं पर ऋषि उदर मिल जाए तो उनके उदर से अग्नितपों से अधिक ताकतवर सेना प्राप्त की जा सकती है। क्या मतलब? आप मतलब मत पूछो, क्योंकि ऋषि उदर का पता मैं नहीं जानता। उसकी चिंता तुम मत करो, ऋषि उदर का पता मैं जानता हूँ। वो पंचवटी तारे पर तपस्या करता है।
पंचवटी का राजा पंचनामा धन धान्य से भरपूर है। महाराज, धन समाप्त हो गया है, भोजन का कच्चा सामान भी खत्म हो गया है, जैसे आटा, दालें, घी, नमक, हल्दी, मिर्च, सब्जियां इत्यादि। तो क्या हुआ, चलो ऋषि उदर के पास महीने भर का सामान भरवा लाते हैं। बोलो ऋषि उदर की जय। हे ऋषि उदर, कृपया करें, जीवन हेतु आवश्यक खाद्य एवं अन्य वस्तुओं की पूर्ति करें। खाद्य एवं संभरण प्रपत्र लाए हो? नहीं, वो तो नहीं है। चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे नाम का पंजीकरण कर देता हूँ। ऋषि उदर के कंठ से निकली वो विचित्र ध्वनि, कुकड़ू कू। इसी के साथ ऋषि उदर का मुंह गुफा के समान खुल गया और वाह, आटा, तेल, नमक, दालें सब सामान ऋषि उदर के मुंह से बाहर आ रहे हैं। सारा सामान घोड़ा गाड़ियों में भर लो। और कुछ चाहिए? हाँ ऋषिवर, मेरी प्रजा को एवं मुझे भी नए वस्त्रों की आवश्यकता है। निकास वाणी के साथ ही ऋषि उदर का मुंह पुनः खुल गया और आ, आ नए वस्त्र नए वस्त्र ऋषि के उदर से बाहर आ रहे हैं, एकत्रित कर लो। राजसी वस्त्र को एक तरफ छांट लेना। और कुछ? हे ऋषि उदर, पिछले सप्ताह कई घोड़े दमघोटो नामक रोग से मर गए थे और घोड़ों की आवश्यकता है। और फिर लो, घोड़े भी मिल गए। हिंद राजा पंचनामा के वहां से जाते ही bankelal के साथ वहां आ पहुंचा राहु। वो रहा पंचवटी तारा और वो रहे ऋषि उदर। कहते हैं इनके उदर में पूरे ब्रह्मांड की आवश्यक वस्तुएं समाई हैं। राहु और bankelal ऋषि उदर के निकट पहुंचे। हे ऋषिवर, कृपया इच्छा पूर्ण करें। इच्छा मुंह से बोलो। हमें एक एक लाख बीस हजार शक्तिशाली सैनिकों की सेना की आवश्यकता है, जो सैनिकों का मुकाबला करने में सक्षम हो। खाद्य एवं संभरण पत्र लाए हो? नहीं, वो तो नहीं है। कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे नाम का भी पंजीकरण कर लेता हूँ। ऋषि उदर ने कुकड़ू को कुकड़ू को बांग दी और इसी के साथ उनका मुंह गुफा के समान खुल गया। सैनिक ऋषि उदर के मुख से रास्ते मुख के रास्ते बाहर आ रहे हैं। शीघ्र ही एक लाख बीस हजार सैनिक ऋषि उदर के मुख से बाहर आ गए। और कुछ नहीं, अभी तो इतना ही बहुत है। bankelal, अब बताओ कि आगे क्या करना है। अब तो सूर्य पर आक्रमण ही अब तो सूर्य पर आक्रमण ही करना है। पहले ये बताओ कि इन सैनिक को सूर्य तक लेकर कैसे जाओगे? मेरे रथ पर एक लाख तो क्या दस लाख सैनिक भी सवार हो सकते हैं। तो फिर चलो सूर्य पर आक्रमण करने। अब उनका रथ छीनने से हमें कोई नहीं रोक सकता।
राहु सूर्य भगवान पर आक्रमण करने जा रहा है। अब क्या होगा? यदि सूर्य भगवान के रथ पर राहु का अधिकार हो गया तो ब्रह्मांड पर संकट टूट पड़ेंगे। सूर्य भगवान को इस संकट से बचाने का एक ही उपाय है, ऋषि मुर्ग। हमें तुरंत उनके पास जाना होगा। राहु अपनी विशाल सेना के साथ सूर्य के पास पहुंचा। हम सूर्य के निकट पहुंच चुके हैं। आहा, जो भी हमारे मार्ग में आए अपना आकार बढ़ाकर उसका सिर धड़ से जुदा कर देना। किंतु सूर्य हमें जला तो नहीं डालेगा? सूर्य राहु का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। सूर्यदेव राहु नामक संकट को भाप चुके थे। सावधान सेनापति तापे, राहु दुगुनी सेना लेकर मुझ पर आक्रमण करने आ रहा है। राहु, हाँ, और उसके साथ ये तो bankelal है। इसने तो मुझे घड़ा भर जल से अर्घ्य देकर मेरे प्राणों पर आए संकट से रक्षा की थी। bankelal राहु का साथ क्यों दे रहा है? सूर्य भगवान और राहु के सेनाओं में भयंकर युद्ध आरंभ हो गया। आगे बढ़ो मेरे बहादुर सैनिकों, रुकना तेरा काम नहीं, चलना तेरी शान। वाह, अब आया मजा। अब सूर्य भगवान को पता चलेगा कि bankelal से पंगा लेने का क्या परिणाम होता है। मुकाबला करो, मारो मारो, हिन आ, काटो, खचाक आ, खचाक आ। राहु और उसकी सेना सूर्य सेना पर कहर ढाती हुई आगे बढ़ रही थी। तीनों लोग जानते हैं कि राहु जिस पर लग गया वो तो गया काम से। ये राहु तो मुझे संपूर्ण ब्रह्मांड का स्वामी बना सकता है। खचाक आ। राहु के रथ की भीषण टक्कर से सूर्यदेव रथ से उछलकर नीचे गिर पड़े। टक्कर, उफ। राहु उछलकर सूर्य के रथ पर सवार हो गया। वो मारा, आ गया सूर्य भगवान का रथ मेरे कब्जे में। <laughs> क्यों रे सूर्य, अब कैसे बचेगा तू राहु के खड़क से? ये क्या, मैंने तो मैंने तो केवल सूर्य का रथ छीनने छीनने को कहा था, ये तो सूर्य के प्राण लेने पर आमदा है। bankelal ने राहु को सावधान किया। महान राहु, ऐसा अनर्थ मत करना, अन्यथा संपूर्ण ब्रह्मांड अंधकार में डूब जाएगा। किंतु राहु का खड़ग तो सूर्य पर तन चुका था। <laughs> अपने इष्ट देव का स्मरण कर और अंतिम बार इस ब्रह्मांड के दर्शन कर ले सूर्य। किंतु इससे पूर्व की राहु का खड़ग सूर्य भगवान की गर्दन पर चल पाता, गड़ब। अरे ये कौन है? मैं हूँ ऋषि मुर्ग। <laughs> अब कर तेजोमय भगवान सूर्य का अंत कमबख्त। ऋषि मुर्ग द्वारा सूर्य भगवान को उदरस्थ करते ही संपूर्ण ब्रह्मांड में अंधकार छा गया। अरे बाप रे, हर ओर अंधकार छा गया।
देवताओं में खलबली मच गई। अंधकार, अंधकार, अनर्थ। क्या हुआ, क्या हुआ, ये क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, क्यों हुआ? <laughs> सूर्य भगवान आकाश में कहीं पर दृष्टिगोचर नहीं हो रहे हैं। ची ची, और नारद जी कैसे हो? उल्लू और चमगादड़े उड़ते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, अर्थात हर ओर रात्रि ही रात्रि है। तो सूर्य भगवान कहाँ गए? उन्हें ऋषि मुर्ग उदरस्थ कर गए हैं। वो देखो, ऋषि मुर्ग अपने दड़बे में जा रहे हैं। अब क्या होगा? अनर्थ। ऋषि मुर्ग द्वारा उदरस्थ की गई कोई भी वस्तु या प्राणी पुनः उनके उदर से बाहर नहीं आ सकती। चल उड़ जा रे पंछी, अब ये देश हुआ बेगाना। <laughs> हे इंद्र, ये सारी शरारत, हे इंद्र, ये सारी शरारत पृथ्वीवासी bankelal की है, जिसने राहु को ऐसी मति दी है कि सूर्य के सूर्य के प्राणों पर बन आई। उनके प्राणों की रक्षा के लिए ऋषि मुर्ग ने सूर्य को उदरस्थ कर लिया है। तब तो ऋषि मुर्ग निर्दोष है। अग्नि देवता क्रोधित हो उठे, मैं दुष्ट bankelal को भस्म कर दूंगा। ठहरो, मैं ऐरावत को साथ ले चलता हूँ, मुझे पैदल चलने की आदत नहीं है। उधर bankelal राहु के रथ में अकेला छूट गया था। अरे ये कमबख्त राहु तो सूर्य रथ पर सवार होकर चला गया। यहाँ तो हाथ को हाथ सुझाई नहीं दे रहा है। मुझे तो वापस पृथ्वी पर लौटना है, अन्यथा मैं जल यक्ष के प्रश्नों के उत्तर नहीं दे पाऊंगा। अरे ये क्या, ये फंदा तो कसने लगा। <laughs> bankelal, मैं हूँ फंदा। मैंने सोचा मैं तुम्हें याद करा दूं कि तेरे पास समय कम है। तभी क्रोधित देवताओं ने उसे चहु ओर घेर लिया। दुष्ट bankelal, तुझे जीवित रहने का कोई अधिकार नहीं, मैं तुझे भस्म करता हूँ। नहीं ठहरो, मैंने तो राहु से अपने प्राण बचाने के लिए ऐसा किया था, तो अब हमसे अपने प्राण बचाने के लिए तुम क्या करोगे दुष्टनाथ? चलाऊं क्या वज्र? नहीं, कृपया पहले मेरी सुन लो इंद्र भगवान। <laughs> तेरी बाद में सुनेंगे, पहले ये बता कि सूर्यदेव को ऋषि मुर्ग के उदर से किस प्रकार स्वतंत्र कराएं, अन्यथा तेरे प्राण गए समझो। तेरे कारण संपूर्ण ब्रह्मांड में त्राही त्राही मची है। वो वो तो बहुत सरल है। ऋषि उदर की अमरवाणी में वो शक्ति है कि किसी भी वस्तु को उदर से बाहर उगल सकती है। <laughs> ऋषि उदर, अरे हाँ, क्रोध के कारण हमने ये बात सोची ही नहीं। <laughs> यदि ऋषि उदर अपनी वाणी ऋषि मुर्ग को दे दे तो अमरवाणी के स्वर्ग स्वर से सूर्य भगवान ऋषि ऋषि मुर्ग के उदर से बाहर आ जाएंगे। सभी देवता bankelal को साथ लेकर ऋषि उदर के पास पहुंचे और उन्हें सारा वृत्तांत कह सुनाया। तब ब्रह्मांड की रक्षा हेतु मैं ये कार्य करने को तैयार हूँ, मुझे ऋषि मुर्ग के पास ले चलो।
ऋषि उदर ने ऋषि मुर्ग को अपनी अमरवाणी स्थानांतरित कर दी। अड़गा बड़गा दड़बा दो, अमरवाणी स्थानांतरित हो। <laughs> कुकड़ू तब ऋषि मुर्ग ने अमरवाणी का उच्चारण किया। इसी के साथ उनके उदर से सूर्य बाहर आने लगे। मैं बाहर आ गया। ब्रह्मांड का अंधकार छंट गया। तभी ब्रह्मा जी प्रकट हुए। ऋषि मुर्ग, मैं तुम्हें वरदान देता हूँ कि आज के पश्चात आकाश में सूर्य तुम्हारी कुकड़कू की ध्वनि के पश्चात ही उदय होंगे। अरे, मेरे संकट भी तो हरो। <laughs> ब्रह्मा जी, यह आपने कैसा वरदान दे दिया? <laughs> एक बार मैं मेढक की एक प्रजाति डड्डू के स्वर में गीत कर रहा था। इससे तपस्यारत ऋषि शांताचार्य ने कुपित होकर मुझे ये शाप दे दिया कि यदि मैंने अपनी वाणी के सिवाय दूसरी वाणी का प्रयोग किया तो इक्कीसवें क्षण मेरी मृत्यु हो जाएगी। अब इक्कीसवें क्षण मेरी मृत्यु हो जाएगी तो फिर आपके वरदान का क्या होगा? एते पंगा पै गया ई। इसमें दुविधा क्या है ब्रह्मा जी? आप तो सृष्टि के रचना करता है। एक ऐसे प्राणी उत्पन्न करें जिसे कुकड़कू की वाणी प्राप्त हो। ब्रह्मा जी ने मुनि कश्यप को बुलावा भेजा। सृष्टि का निर्माण आपके द्वारा ही हुआ है। मुनि कश्यप जी, संसार को एक और प्राणी की आवश्यकता है। मैं समझ गया प्रभु, इस अंडे से वो प्राणी उत्पन्न होगा। अंडा? किंतु अंडे को सहे बिना अर्थात गर्मी दिए बिना इसमें से शिशु प्राणी की उत्पत्ति असंभव है। इस अंडे इस अंडे को गर्मी कौन देगा? बात तो तुम्हारी ठीक है bankelal. उपाय मिल गया। पीकॉक पीकॉक। ब्रह्मा जी ने मोर का एक पंख तोड़कर उससे एक कन्या की उत्पत्ति की। इसका नाम होगा मोरगी। मोरगी ने उस अंडे को सहना शुरू किया। कुछ ही क्षणों में अंडे में से चूजा बाहर निकला। कर फिर देखते ही देखते चूजा बन गया एक बेसक मुर्गा। ऋषि मुर्ग ने उसे अपने वाणी देकर इक्कीसवें क्षण अपने प्राण त्याग दिए। अच्छा आ, अच्छा तो हम चलते हैं। कुकड़ू तभी वहां प्रकट हुए सूर्य। bankelal, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। राहु जब मेरा रथ लेकर भाग रहा था तो उस समय टूट योग चल रहा था, जिसके कारण रथ का पहिया टूट गया और राहु की टांग टूट गई। यदि मैं रथ पर सवार होता तो ये हादसा मेरे साथ होता। तुम्हारे कारण मैं इस हादसे से बच गया, किंतु रथ का पहिया तो लगा हुआ है। हाँ, मेरे पास दूसरा पहिया था, उससे काम चल गया। चलो, संकट टल गया।
वत्स bankelal, तुम्हारे कारण संपूर्ण ब्रह्मांड का भला हुआ। हम तुम्हें वरदान देते हैं कि तुम जिस उद्देश्य से यहाँ आए हो वो पूर्ण हो, अर्थात तुम्हें तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर अवश्य मिले। <laughs> अब तुम पृथ्वी को कूच करो। अरे मगर रुकिए तो, सुनिए तो। दूसरे ही क्षण bankelal ने स्वयं को पृथ्वी पर उसी सरोवर के सम्मुख पाया। <laughs> मैं तो भगवान से एक साथ सभी प्रश्नों के उत्तर लेने के चक्कर में था। अरे मैं तो Kukduku की घाटी से यहाँ आ गया। तब हे जल यक्ष, मुझे पापड़ का झापड़ मिल गया है, कृपया प्रकट होवे। जल यक्ष प्रकट हुआ। झापड़ क्या है वत्स? झापड़ है पहले अंडा हुआ, फिर अंडे में से निकली मुर्गी, सही झापड़। <laughs> bankelal, अगला पापड़ है कुत्ते की टेढ़ी पूंछ सीधी क्यों नहीं होती? तो क्या bankelal दे सकेगा जल यक्ष के इस प्रश्न का उत्तर? यदि हाँ तो कैसे? प्रतीक्षा कीजिए अगले अंक टेढ़ी पूंछ का। और इसी के साथ ये कहानी और कॉमिक्स यहीं समाप्त होती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट ज़रूर कर लेना। Thanks for watching my videos.